हाय, आज हम बनाएँगे हिप्पी हैरम और पैंट। ये बहुत ही comfortable होता है और बड़ा ही कूल लुक देता है। तो हम मेजरमेंट लेंगे। ये मैं नाइन इयर्स के लिए मेजरमेंट लिया हुआ है मैंने। तो वॉट एवर द हाइट आप लेंगे उसमें आप थ्री इंच एक्स्ट्रा कर देना ऐड, जिस जो ऊपर वेस्ट में और नीचे बॉटम में फोल्ड करने के काम आएगा इलास्टिक के लिए, क्योंकि हम इसमें बॉटम और वेस्ट में इलास्टिक ऐड करेंगे। तो मेरे हाइट लिया था मैंने thirty one plus three and waist में twenty five plus ten inch extra for loosening, क्योंकि ये वेस्ट से लूज़ होता है। इस तरह से फिर हम इसमें उसके ऑपोजिट साइड में भी निशान लगा लेंगे। ये कपड़ा हमारा डबल फोल्ड में रखा हुआ है ताकि हमें इससे दो पैनल मिलेंगे लेंथ के। अब हम इसे कट कर लेंगे इस तरह से। अब हमें एक स्क्वायर पीस चाहिए है जिसकी लेंथ हम डिसाइड करेंगे। जो भी लेंथ में हमने बॉटम को कट किया है उसका हाफ हाफ ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से सेंटर पर निशान लगा के मुझे सेवनटीन इंच मिला हुआ है तो मैंने सेवनटीन इंच का पैनल स्क्वायर बॉक्स लिया हुआ है। इसे इस तरह से डायगनल फोल्ड करेंगे। यह डायगनल फोल्ड मैं बताती हूँ कैसे अटैच होगा। पहले हम यहाँ निशान लगाएंगे कि हमें ये कितने नीचे से अटैच करना है। तो ये ऊपर में हम वन एंड हाफ इंच का निशान छोड़ के एट इंच के नीचे निशान लगा लेंगे। One and half inch elastic के लिए एंड उसके बिलो एट इंच नीचे हम निशान लगाएंगे। और ये जो हमें निशान मिला है वहाँ से हम इस ट्रायंगल पीस को अटैच करेंगे। इसके फोर साइड्स मिल रहे हैं, दो साइड्स फ्रंट में अटैच होंगे एंड दो साइड्स बैक में अटैच होंगे। ये देखिए इस तरह से हम अटैच कर लेंगे और उन्हें सिल लेंगे। अटैच करते समय मिस्टेक ना हो इसलिए हम इसमें नंबरिंग कर देंगे। जो फ्रंट में पोर्शन आएगा हम उसमें वन वन नंबर कर देंगे एंड बैक साइड में आप टू नंबर कर दीजिए। सेम उसी तरह से ये जो स्क्वायर पीस को ट्रायंगल करके उसमें भी वन वन कर दीजिए। तो आपको हमेशा वन टू वन फेसिंग करके रखना है और टू टू टू। अब हम वन नंबर के पैनल के ऊपर ट्रायंगल पीस को रखेंगे, मीन्स स्क्वायर पीस को, उसका एक जिस जगह वन नंबरिंग किया हुआ है उस पर रख के हम सिलाई कर लेंगे। सिलाई आप देखेंगे नीचे की तरफ भी बॉटम की तरफ भी कुछ कपड़ा छूट जाएगा। अब हम इसमें जो दूसरा पैनल कट किया था उसका फ्रंट नंबर है जो वन नंबर है उसको रख के सिलाई करेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए सेम तरीके से हमें सेकंड पॉइंट भी जॉइंट कर लेना है जो हमारा दूसरा रिमेनिंग होगा। और जब आप दूसरा पॉइंट जॉइंट करेंगे तो उनके लेग्स ऑटोमेटिकली जॉइंट हो जाएंगे। इस तरीके से हमें ऐसा फ्रंट से ट्रायंगल लुक आएगा। ठीक है, ये अब हम सेकंड पोर्शन जॉइंट कर रहे हैं। सेम एट इंच नीचे से हमें रखना है जॉइंट करने के लिए।
यस, एंड इस तरीके से उसके लेग्स ऑटोमेटिकली जॉइंट हो जाएंगे। अब हम कमर और बॉटम को फिनिश करेंगे। इस तरह से हम डबल फोल्ड की सिलाई कर लेंगे और जहाँ से सिलाई स्टार्ट करे हैं उसके जस्ट एक इंच पहले सिलाई छोड़ देंगे। एक इंच का गैप रखेंगे ताकि हम वहाँ से इलास्टिक डाल सकें। इस तरह से हमें हाफ इंच का मार्जिन मिलेगा, तो आपको जो इलास्टिक लेनी है वो भी आपको हाफ इंच की लेनी है। ये देखिए इस तरह से हम, ये हमारा इलास्टिक लग गया है कमर में और हमारा हैरम पैंट, हिप्पी पैंट बनकर रेडी है। प्लीज़ ट्राई करिए एंड बताइए आपको ये कैसा लगा summer special hippie pant. Thank you and please like, share, subscribe my channel.